बिस्मिल्लाहिरमान रहीम अजीज नाजीन सलाम उनलाइकूम मैं हूँ साजी दिर्जवी आपके दर्मियान हाजिर हूँ एक दिल्चस्प जो है सब्जेक को लेकर जिसका नाम है आइडियोलोजी आप देखेंगे पूरी दुनिया में बलकि इस तरीके से ग्रूप बन जाता आपके जाता है के अपनी आइडियोलोजी को सुसाइटी में लांच करने लगते हैं कि हम सही है हम गलत है। ऐसा ग्रूप बाजी चलने लगती है लेकिन हके निधेटिव इंपक्स वसाइटी में कितने زादा होते हैं और कई सवालों के साथ आज हमारे दर्मियान अकبر صاحب आये सबसे पहले उनसे मुलाकात करते हैं सलाम अलैकूम अलैकूम, सलाम राहमतल्लाहि वबारकातो कैसे हैं खेरे से हैं लादालाका शुक्र, सब्टी प्रफिसर शाब जो हमने हाँ सब्जेक लिया है वो आईडियोलोजी लिया है जैसे कि आप देखेंगे जब से सोशल मीडिया आया है वाटसअप पे भी छोटे छोटे ग्रूप बन जाते हैं फेसबूक पे भी ग्रूप बन जाते हैं हर जगा ग्रूप बाजी चलने लगी है और एक अपनी थौट को जो अपीनियन होता है उसको प्रिजन्ट करने लगते हैं तो मुझे जानना यह है और हमाई नाजिनी मी जानना चाहते है कि हकीकत में आइडियोलोजी की डेफिनेशन क्या है दूखे असलमें आइडियोलोजी आइडियाई से है या यह कि आइडियल से इसको समझें कि ideal जो है उससे ideology बनती है, कोई न कोई हमारा نजरिया होता है, उससे ideology बनती है, तो ideology को अगर हम translate करें अर्दू में या उसमें तो एक नजरिया है, जिस नजरिया की benیات के आपर, या हिंदी में कहें के दरिश्टिकोंड तो जो दरिश्टिकोंड या नजरिया होता है वही आइडियालोजी को तै करता है अच्छा कोई भी समाज जिसके पास आकल हो फिक्र हो सोचता हो समझता हो कोई ना कोई नजरिया जरूर रखता है तो दुनिया में भी रहा है मार्कसिस्ट होती है, जो मिर्टीरियलिस्टिक लोगों की होती है या कोई स्प्रिचूल उसके पीच्छे थेओरी होती है कभी-कभी यह जैसे एक डॉमिनेशन वाली होती है कि दूसरे और अर्टो क्रैटिक या यही के हम उची वाल दाथ वाले हैं उन्ही चीजात वाला है एक आइडियोलोजी ही होती है अच्छा जात पात में भी आइडियोलोजी ही तो है कि हमको भगवान ने सर से पैदा किया है और किसी को पेट से पैदा किया है और किसी को सीने से पैदा किया और किसी को पैट से पैदा किया अभी आप देखें जब सबसे पहले उनने सो चौबिस चौबिस याद नी मुझे जब डॉक्टर अमबेटकर ने मनु इस्मृति जलाई थी जी जी तो कि मनु इस्मृति में ये लिखा हुआ है मनु इस्मृति में के शूदर इसलिए पैदा ही किये गए हैं जो फूर्थ क्लास हमारा बनता है हिंदूों में शूदरों को इसलिए पैदा किया गया है कि वो उपर वाली तीनों कास्ट की सेवा करें खिदमत करें वो उनको चाहिए ये कि अपने को इस काबिल बनाएं कि उनके अच्छे खिदमत गजार और सेवक थाबित हो ना उनने पढ पैदा हो गया दमाओ ने पैदा हो बगवान ने कहां से पैदा किया अच्छा हो अगर मैं कहता हü हो बगवान ने पैरों से भी पैदा किया उ ह atrás नहीं ये बड़ी शक्सियत होगी उतने बड़े ऊसके पैर हों गे तो अगस दात परफ़दिगार की बात आ जाई बलत ओ जिसमों जिसमानिया से पाक है लेकिन अगर ये बात आ भी जाए तो उसके पैरों को आप दूसरों के पैरों से जह कर सकते हैं तो मैंने करने मुख्तलिफ नदरियात होते हैं जो प्रिवेल करते रहते हैं, कभी यह कि जैसे फिरॉन कहता था मैं खुदा हूँ, आचि यह भी एक आइडियोलोजी है, जो बादशाह हो जाता है कि कि जैसे हमारे अबाप, यह मुस्लिम बादशाह जबाए तो उन्होंने हि बादशाह सूरज है, यह आपके हैं जो नमरूद था, जनाब इबराहीम के जमाने में जो टकराया था जनाब इबराहीम से, वो भी सूरज वन्शी था समझें, यानि उसके हाथे हो जी ती, वो सूरज जो था, वो रब अरबाब है, जतने नीचे वाले खुदा हैं, उनका उनका रब है, और यह खुद रब बना हुआ है, तो वो कहता था, मैं उसको रिप्रेजेंट करता हूँ, फिरोन भी इसी तरह से हुकूमत करता था, तो यह कि हम आशाहिसी लिए जिन्दा लोग दफन कर दिये जाते थे, कि उसके साथ खिदमत करें, तो अखोता क्या है, कि जब तक कोई ideology पीछे कोई एक मजबूत background या फिक्र नहीं रखेगी उसमें अगर कोई beauty होती भी है तो कोई नो कोई खराबी उसके अंदर अपने आप शामिल हो जाती जब दुनिया वाले बनाते हैं मसला उन्होंने capitalist ideology बनाई तो उसमें spirit या रूह को गाइब कर दिया रूहा तो बागी एक दूसरा class बन गया जो दुनिया के मसदूर नहीं है यानि capitalist हो मसदूरों का टकराओ शुरू हो गया एक class हो गया तो इसलिए कहना यह कि यह जो theory है कोई ना कोई ऐसा base होना चाहिए ideology के पास जो पूरे मौशरे और समाज और सब के development को देखता हो जैसे आपने क कोई base होना चाहिए पर आज को जो जमाना है ना देखिए baseless ideology को अगर present कर रहा है कोई society में तो लोग यह देखते हैं कि इसको कितने लोग follow कर रहे हैं अगर वो ideology को large number of group follow कर रहे है तो बोलते है यही सबसे सही है बाकी अगर वो single है अकेले है दूसरा तो बोलते है यह गलत ह तो क्या यह proof करता है कि यह ideology सही है आपका कहना बिलकुल यह सही है और यह आज की फिकर नहीं है यह हमेशा फिकर रही है जी लोगों ने इस विकर को हमेशा से बनाया का अचा उसमें सोचा ही जाता है कभी कभी लोग कहते हैं अरे अगर गलत होती बात जी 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 तो यह इत देमाल से बात पर फरक आता है जैसे एक वरत है जो दिन भर सिलाई करती है तो उसका हाथ जो होता है तुर्पाई और सुई चलाने में बिलकुल वो हो जाता है आप पकड़ लिजे थोड़ी देर को सुई पांच मिनट दस मिनट आपकी उंगलिया दुखने लगेंगी मगर वही रेटेलर दर्जी जो दिन भर करता है सिलाई अगर उसको आप कंप्यूटर पर बैठाते हैं तो थोड़ी देर में ठक जाएगा क्योंकि उंगलिया उसकी आदी नहीं वैसे ही ये लोग अपनी आकल जिस लाइन में इस्तेमाल करते हैं उसमें ये बिलकुल फिट होते ह मैं क्या हुआ का भगवान दूद पी रहे हैं यह पूरा किस्सा पूरे हिंदुस्तान में मानुआ जजेज दूद खरीदे हुए पैकेट्स यादि वो पैकेट्स ब्लाक होने लगे अचा मैंने भी जल्दी देखा दूद मंगा लो शाहिए सुमा की चाय के लिए रहे तो हम ले जाय केट्स डाइए यहा और भेन दूद तो इस पो सब्सक्राइए जिल्देखा हैं ते यह रेने जूद दूद लगे उवर भी जेन तूर वह पने हैं रोगे झाल दूद में ऊछ वर वही नीचा है आगरे को यह निपदोड निफने तो पृघर दूए तूर से र प्रडिक्ट नहीं कर रहे हैं, कि अगर गॉड है, वो मूर्ती की शेकल में भी है, तो उसे अचानक दूद पीने की जरूरत क्यों पड़ गई? जब इतरह हजार साल से उसने दूद नहीं पिया, तो आज क्यों पी रहा है? तो यानि आकल चुंकि वहां पर वो इस्तेमाल नह में, अब ट्रिनिटी को लेज़े, तसलीस उनकी है, वह एक तीन नहीं हो सकता, तीन एक नहीं हो सकता, अब वो कहा था, खुदा तोहीद भी है, और तोहीद के साथ रूह-ुल-कुद्स हो गया, जानि वो और जणाब-ई-ईसा तीनों मिलके एक है, अब यह एक तियोरी हज आइडियोलोजी है, तो दखल देना चाहिए, हाँ, आखल की बुनियाद है, आखल के बगएर कोई आइडियोलोजी, आइडियोलोजी की तकमील और उसकी पाफेक्टनेस इसी बात पर डिपेंड करेगी, को वो सपोर्टेड बाई रीजन हो, अगर रीजन सपोर्ट नहीं क खुसर, इनसान घाटे में है, तो इसका मतलब मेजारिटी तो घाटे में चली गी, इल्ला लजीना आमनू आमिलु स्सालिहात, वतवासो बिलग, वतवासो बिस सबर, फायदे में कौन है, उनकी देखिया आइडियोलोजी बताई, कि वो एमान लाते हैं, और नेक काम करते ह अच्छे हैं, वतवासो बिलग, और दूसरों को भी अच्छी बात की तरफ तवज़ दे लाते हैं, वसीयत करते हैं, वतवासो बिस सबर हो यह भी बताते हैं, कि अगर कोई परेशानी आए, जहमत आए, तो बरदाश्ट होनी चाहिए, कठन के वकद में एक दम से परेशान में आए, और जब आपने अपनी तहरीक शुरू की, और इसलाम को सुनिया के सामने लागर के रखा, देके दीन इसलाम तो वही आइडियालोगी है, जो शुरू से नीचे कहां तक चला रहा है, उसके रूल्स में चेंज़ होते हैं, सरकमिस्टांसिस के, उसकी जो बेस है, जो प्रिंस्पिल्स हैं, उन बेसामे कोई चेंज़ हैं, यह नहीं कर प्रिंसिपल्स हैं, यह नहीं होता है, हदरते आदम के वक्त में क्ई खुड़ा थे, वाद में दो चार मर गए, अब एक है, ऐसा नहीं है, वह पहले भी एक था, नभी हिदायत के लिए आता पहले यह अब नभी के पास हो गई नहीं वह वही पैसी थी कियामत के तसवर आद्ला नहीं जब देखा आदमी बगड़ने है तो कहा चलो कियामत भी होना चाहिए नहीं पहले से तसवर प्यामत भी था हर चीज वैसी मौजूद थी उसमें कोई चेंज नहीं हुआ change guy में होता है rules में होता है मान लिजे थोड़ी देर को बहुत सी चीज़ें बनी इसराइल में खाने का allowed नहीं थी यहां पर allowed है बहुत सी चीज़ें ऐसी हो सकती है कि जो उस जगह पर मिटना की जाती हो उसमें दिक्कत आ रही हो आज allowed है देखें जिसे हमारे इमाम जमाना की सलसले में ये बात कही गई है कि बहुत तो फरमाया मासूम ने कि वो जब आएंगे और जहूर करेंगे तो बहुत से ऐसा भी होगा कि जिस तरह तुम्हारी गवाही होती है उनको इस गवाही की जरूरत नपड़े तो जिस दूमाने में मतलब एविदिंस का इसलम में एविदिंस क्या था दो आदिल गवाह काईने के जो साधिक हों इमानदार हों वो गवाही दें तो था था उन्हीं की गवाही मानी जाएगी नी वो तो है मगर अब उसकर जो साइंटटिफिक ऐज है आज गवाही कैसे हो जाती है मालू हुआ कि हम यहां बैठे थे के नहीं बैठे थे अगर मैं अब यूट के जाओं तो कुरसी के फिरिंट्स बता देंगे किस आदमी ने कुरसी पकड़ी थी हमाँ पर कौन बैठा था किस का यह है ना तो वो साइंटिफिक नॉलेज्ज हजदत का फरमाना यही रहा होगा कि इतनी एडवांस हो चुकी होगी कि उनको यह ज़रीद ने कि यह कहे तो मालूम हो यह हो सकता है ऐसे इंस्ट्रूमेंट बन जाएं आप देखे तस्वीर हैं प्रफशते हैं मैंने एक जगह पढ़ा था कि उन्होंने तजरवा किया ऐसे कैमरे का कि 10 मिनिट बाद टैक्सी स्टेंड खाली हो गया 10 मिनिट बाद उन्होंने तस्वीर ली कि 10 मिनिट पहले कौन-कौन थी गाड़ यहां कhड़ी थी और तस्वीर ने आ गई यानि दस मिनिट पहले खड़ी हुई टैक्सियों की तस्वीर कैमरे ने खरीदी ले ली, क्लिक कर ली अगर आदमी इतना एडवांस हो सकता है तो इमाम के जमाने में साइंटिफिक नॉलेज यहां पर भी आ सकती है के दो घंटे पहले यहां मर्डर हुआ है तो कैमरा लगा और भी मालूम हो जाए के दो घंटे पहले की सिचुविशन क्या थी और क्या हो रहा था जी तो अब वो चीज है तो यह मैं यह कहा रहा हूं कि रूल्स बदल सकते हैं जिसनी साइंटिफिक नॉलेज एडवांस होती तो जाएगी यह से आगे बढ़ेगी वैसे रूट मान लीजे कि इसलामी दोर में पुस्मार्टम नहीं होता था उस जमाने में जो पूरा गदीम जमाना था अगर इमाम का जमाना आया या नभी का जमाना और साइंटिफिक नॉलेज एडवांस है तो क्यों नहीं हो सकता पुस्मार्टम क्या बात है कैसे है कुईसी चीज से जो नतीजा निकल सकता है मगर प्रिंसिपल्स में चेंजिज नहीं होते हैं तो आइडियोलाजी जो है वो प्रिंसिपल्स से कनेक्टेड है रूल से नहीं कनेक्टेड है रूल तो अगे अच्छा एक वक्त में कई रूल हो सकते हैं आप को वजू करने का हुक्म है मुझे तैमू करने का हुक्म है आइडियोलोजी एक है नमाज पढ़ना है फिर भी आइडियोलोजी एक है नमाज दोनों आद्मियों को पढ़नी है हमें ये है कि पैर तक्मे तकलीफ है हम बैठके पढ़ने हैं आप खड़े होके पढ़ें तो रूल्स में चेंजिस हो सकते हैं, रमदान का महीना आया, आप कोई मसाफिर हैं, आप ना रखिये, मैं रखूंगा, मगर रोजा अपनी जगा पर स्टेंड कर रहा है, तो जो जिसका हुक्म चल रहा है, उसका वो हुक्म तबदील नहीं हो रहा है, सरक्मिस्टांसे उसको चेंज करना है, प्रिंसेपल सेम रहता है, आइडियोलाजी के पर, तो हजुरत इबराहीम अशलाम की बात में करो, वो तो अकेले थे, नमरूत पूरा था, सब लोग उसी के ग्रूप के थे, सब उसी फिकर के लोग थे, सब वैसे ही करते थे, तो कोई individual भी अपनी फिकर में इतना मजबूत हो, कि जनाम इबराहीम अले इसलाम को फॉलो करें, तो वो खुद एक ideology है, वो exist करता है, majority और minority तहीं नहीं करेंगे, कि जादा लोग किधर है, किधर है, किधर नहीं है, तो इससे, यह जो आपने मात बताई, कि एक single भी अगर है, लेकिन अगर वो अपने उस पे खड़ा है, सही ideology के साथ, तो वो सही माना जा सकता है, लेकिन आज कल जो एक और रुख चला है, कि negative ideology का impact society में बढ़ता जा रहा है, तो हमें कैसे judge करना होगा, कि यह negative है या नहीं है, बिकोज जैसा कि हमने का large number आफ लोग उसको propagate करते हैं, उसके बारे में positive rumors, positive चीज़े पहलाते हैं, तो अगर एक इनसान को judge करना है, यह सही है, कि नहीं सही है, for example, जैसे social media कोई फत्वा आ गया, हमारे धर्मियान, अब उस को judge करना है, तो क्या, इसका parameter क्या होना चाहिए, नहीं देखे, जो हम लोग ने शुरू में बात की, कि reason हमारे पीछे लगेगा, आकल और reason तो base हैं, जिन से इसको जाचना पड़ेगा, कि ideology सही है या नहीं है, दूसरे बाद यह देखे, आज तो खाली आप ideology के बारे में क्य हो जाती है, अब आप बाद में पूरी news आप देख लीजिए, वहाँ कहीं कुछ नहीं होता, जो वो कह रहे हैं, वो भी नहीं है, उनके यहां भी नहीं है, और अगर है भी, तो उससे कोई उसका तालुक नहीं बन पा रहा, तो बगस्त ही है थे किसी चीज़ को इस तरह से क को हम कहें सचाई और जूट जो होता है, तो कहां सचाई की मिसाल वैसी यह दो दो मिसाले दी हैं, एक समंदर के पानी की दी है, जैसे समंदर का पानी होता है, और मशाला आप लोग तो बंबई में रहते हैं, और सर गूमने भी जाते होंगे, और बातिल की मिसाल उस फेन की जो उठता है उसके ओपर या जो जब लहह तकराती है, तो उसमें कहा है कि तुमक देखने में लगता होगा कि फेन बहुत ज्यादा है, उसके ओपर जो फेन आ रहा है, मगर यह फेन खत्म हो जाने वाला है, झाले सापन से धोईए आप थोड़ी देर में अपने अपने कपों गाते हैं सोना है चांदी या तो उसमें भी फेन बहुत उपर आ जाता है लेकिन असल Shotλι के होती है धत की होती ना कि फेन की तो का हक की मिसाल वैसी ही है जैसे धात या सबंदर का पानी होता है और ये फेन जो है ये बातिल है ये अस्ते हैं ये देखने में 테ए भूर बहूंट गए रहा है लेकिन ये बहुत देडर तक ये रहेगा ये बैट जाएगा पुरान ने इसको हक और बातिल के मिसाल में दिया तो आरिडियोलाजी भी अच्छे मिसाल कुरान की है, आइडियालोजी भी हक और बातिल से जाची जा सकती है, कि आइडियालोजी सत्ते पर आधारित है या सत्ते पर आधारित है, अगर वा सत्ते पर लगी हुई है, बातिल के उपर जुड़ी हुई है, हमारे हैं तो हिंदू फिलासिफी और मुहाब जंदर जी अपने बंदरों ही किसे जीत गए, मतलब यह ना, पांडों की मकावले में कोरों के पास ताकत ज्यादा थी महा भारत में, मगर इसी हिंदोस्तान में आखर में जीत पांडों की हुई, क्योंकि सचाई उनके साथ थी, तो जब सचाई होती है, तो सचाई की जीत होत ने, वो तो देखें ने को नेगेटिविटी जो होती है, वो नेगेटिविटी एक तरह का प्राबलम क्रियेट करती है, समाज में या सिसाइटी में, के वो लोग, अब इसमें देखिए जो एक बात मैं तवज्यो दिलाओं नाजरीन को भी, जब भी कोई नेगेटिव आइ आप जितना हाथ पैर मारेंगे, उतना ही फेन बढ़ेगा, तो आप क्यों उसके चक्कर में पढ़ेंगें, आप एक सही डिरेक्शन में चलिए घबराने की ज़रूरत नहीं, वो इन्शाइलला वक्त के ओपर अपने आप खतम हो जाएगा, वरना देखें ना, जितना आप क यही आइडियालोजी वालोजी वालों को मैं, जो पॉजिटिव आइडियालोजी वाले हैं, उनको गुरान ही से मैं सहारा देते हुए कहता हूँ, गुरान ने तारीफ किया जनाव इबराहीम लिए विए कि वो बातिल से, असत्त से, या जो नेगेटिविटी है, उस से कट के कतरा के चलते थे, टकराते नहीं थे, उनका स्टाइल ये था कि अगर बातिल सामने आ रहा हो तो वो कट के निकल जाएं, देखिए जब नमरूद को उन्हों ने शिकस दे दी थी ते अगरीबान हर चीज़ में, लेकि नमरूद देखा चले जाओ, यहां से हमारा मुल्क चले भी गए, क्या करना है इसके लिए वो महीं के नहीं में रहूँगा तो यहीं हो, मैं तुमसे लड़के रहूँगा और मैं तुमसे जीत के रहूँगा, आपने ऐसे नहीं किया, तो बातिल से कतरा के चलते थे, अब हम आये हैं माशाला सभी लोग अब तो ड्राइव कर यह ना, तो समझदार ड्राइवर होने के ना थे, आप अपनी गारी काटेंगे, चाहे राइट काटेंगे, चाहे किसी तरफ ले जाएं कि भाई टकराओ नहो, उसके बाद अपने लाइम पर फिर आजाएंगे, निकल जाएंगे, इसको किसी आदमी ने अच्छी बात कही है कि एक मिजाज पानी का होता है, जो पहाड पर से गिर रहा है, और एक मिजाज पहाड का होता है, जो यह पत्थर है, जो बीच में आता है, पत्थर टकराता रहता है, पानी आया, पानी ने टकर ली पहाड से, और उसको लगा कि आगे पत्थर है, तो वो यह नहीं करेगा कि बार बार अपने धक्के दिये जाए, कि लुटा रहे, वो अपना रास्ता थोड़ा से कट करेगा, चेंज करेगा, और चेंज करने के बाद निकल जाएगा, यह पत्थर अपनी ही जगह खड़ा रहेगा, हजार, दो हजार साल बाद, और वो पानी अभी कुछ देर बाद यहा हैं, गुट सिटिजन्स हैं, उनको बजाएगी कि दूसरों से लड़ने को अपना वो बना लें, कि मैं डॉमिनेट कर जाओ, मैं हरा दूँगा, मैं वो कर दूँगा, हम ही सही है, और बाकी सब गलत है, हम जो बोल रहे हैं, यही सही है, हमारा कहना है, यह भी एक तरह की डि पूर यह है कि सावन के अंधे को, सावन वो महीना होता जब चारो तरफ हर्याली चाही हुई होती है, तो वो सावन का महीना होता, बारिश खुब हो रही है, उस दमाने में उसकी आँख की बीनाई जाती रही, तो वह सावन का अंधा, तो उसे हर चीज हरी नजर आती है, य किस बात दो इर्शाद फरमा गरोहों का जिकर किया है जो बातिल गरोह थे जिसको जो मिल गया है उसी में नहाल है उसी में खुश है जो पा गया उसमें बस उसी में खुश है उसके लिए हजारों सनद देगा उसके लिए हजारों बातें करेगा अब हमको यानि वह उससे अच पूफी की बाद कर चुके तो ये भी करेंगे। अगर ये कर चुके अगर बाप दादा से इनकी खलती हो गई है। तो क्या ये भी करेंगे। इमाम जाफर इसादिक अलिए मिला कि आपके किसी चाहने वाले ने घर बनवाया। तो बुलवाया। कि मुला आईए हमाएं घर पर जरसा आप आएंगे अच्छा लगेगा बरकत होगी। आप गए। तो बड़ा गली-दर-गली था मकान। बहुत। तो हदरत ने फरमाया तुमने नया मकान बनाया तो किसी अच्छी जगह बनाते। का मुला यह हमारे बुजरुगों का की जगह है इसलिए हमने बनाया। थासर ने फरमाया। कि अगर तुम्हारे बुजरुगों से कोई गलती हुई है तो क्या जारी रखोगे। वही काम करेंगे जो। तॉलरेंस। देखिये खुरुण के चमता होनी चाहिए आपूँ है। जाए उसमें टॉलरेट करने की आप में होनी चाहिए। देखिये क्या कहा। लाइक राह फिर दीन। दीन में किसी तरह का जबर नहीं। देखिये जब बात कीजिए गुफ्तुग कीजिए बहस हो कोई किसी मैं है तो बहतर से बहतर तरीके से बात कीजिए। अहसन तरीका। अहसन कहते हैं अगर किसी उससे आर्ग्यूमेंट करें आप या रसूल ला तो आप दी बेस्ट मोड में बेस्ट वे में आर्ग्यूमेंट करें एक सही तरीका अपना है। नहीं खाली अच्छा नहीं जो सबसे अच्छा हो कि आप पॉलाइट रहें आप रहें आप गुस्ता नहों आप जो कि खुदा रसूल ला से कह रहा है। शुरू हो जाती है कुटों की तरह से फिर को दांत निकल आते हैं या उनका तो फूरी कुटों की शकल आ जाती है कि यह उन पच्छा पट रहें। अगर एक आदमी नहीं समझ रहा है उसने टाय कर लिया नहीं समझेगा आप पाच पीसे चले जाईए। अगर जबर्दस्ती किसी से कुछ मनवा सकते हैं अगर जबर्दस्ती मनवाना होता तो अतने नभीयों को क्यों भेजता है कि जाओ फिरौन को समझाओ जनाब मुसा को वरसों लग गए समझाने में। दंडा देते हैं मार के जो कब वकद को समझा देते हैं जो आदमी अपने दंडे को अल्ला ने बोज़जा दिया हो कि अच्छधा बना सकता है और दंडे से उनकी खोपड़ी भी दुरस्त कर सकता है। लगी इसके माल ने इनकी है। आपको भी नहीं के जबरदस्ती नहीं की। खाना बंद कर दे, पानी बंद कर दे, जहमत में बबद्दा कर दे, बीमार कर दे तो अब लोग ठीक हो जाएं, दमाग दुरस्ट हो जाएं। अल्ला इस तरह चाता ही नहीं। आज कोई जमाना है ना बस एक आखरी सवाल मैं आपसे कर रहा हूँ कि हमाई थौट अगर मैच नहीं कर रही है तो क्या हमारी जिम्मेदारी ऐसी बनती है कि हम उसका स्क्रीन शॉट लेकि लोगों तक उसकी बुराई और बताएं या कोई पॉजिटिव अप्रोच किया जा सक कि हम जो फॉलोवर जिसके होते हम उसको भी गाली देने लगते हैं तो एक पॉजिटिव वे में आप यहां पर एक मैं पर पिर कहता हूं मैं कि कर आन का सारा लोगा क्योंकि बेहतरी ना इडिया लोजी तो बेहतर कोई साथ उससे तो बेहतर नहीं है पॉरान ने मना किया कि कि दूसरों के रहनुमाओं को बुरान न कहो अच्छा रहनुमाओं से मतलब रिलीजिन नहीं है ना सिर्फ एक दूसरे के रिलीजिन जिनकी वो गदर करते हूं जिनको वो जिनकी क्योंकि अगर तुम उनको बुरा भला कहोगे तो वो पलटके तुम्हारे को तुम्हारे ख हैं कभी मैंने आपसे दिक्र किया हुजा किसी प्रिग्राम में एक जमाने वह चैटिंग होती थी ने फेस्बुक के ऊपर बहुत होती थी रूम्स होते थे तो मैंने वह देखा वह उसमें वह यही था पाकिस्तानी हिंदुस्तानी हापस में जुटे हुए थे और एक दूसरे की हदीस है कि गाली बखने वाला जहाननमी है जालो फैरा उसने उसने हमें अवाइड करके फिर वहां लगा रहा है अमने का तुम इसको डालते रहो बार बार आखिर वह सब गया रूम छोड़के चले गए सब चले गए अब रसूल ला के लिए तो कुछ कहे नहीं सकते थे कि रसूल ला पैगंबर ने फरमाया गाली बखने वाला जहाननमी है उसका मातलब यह किसी को कहे किसी को कहे किया कह रहा है वो जो बात कह रहा है वो अपनी अप्रोच को जाहिर कर रहा है बली थे क्यों ना वो नमाज पढ़ने वाला भी गाली बखता हो तो रसूल ला ने उसको सब बाब कहा है कि जो सब करे गाली बके और दूसरे को कह रहा है अच्छा वो क्या क्या कहता है उसका तो हम लोग यह इनालिसिस भी नहीं कर सकते है जो भी कहता है सब जूट कहता है आदे जूट कहता है जूट कह रहा है मान निजय कि एक आदमी उसकी मां को गाली दे रहा है इनकी उम्र आठारा साल मुआ ओमारे हुआ पच्छी साल उसके हो गए ये बेकोफी की बात है ना जो भी कहरा है अच्छा जो गाली बग रहा है वो इस तरह सोचता है कि मैं चीख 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 लड़ करके अपनी बात को मनवा लूँँगा तो फिर एक माहौली खतम होगी तो भी जिसके पास ताकत होगी जिसकी लाटी उसकी भैस तो आइडियालोजी लाटी भैस नहीं चलती है आइडियालोजी एक मजबूत बेसिस से च जलती है कि जहां पर इनसान गुफ्तगू कर रहा हो जैसे हमारे आइमा के हाँ देखिये कि उनके हाँ बागाएदा मुनाजरे होते थे इमाम अली रिजा लिजा लिए तो कि वो मुनाजरे देखिये जो मामुन रशीर के दरवार में बड़े बड़े उलमा से यसाईयों से इनसे उनसे सबसे हुए हैं वो है आइडियालोजी अपनी आइडियालोजी पुट करना और दूसरे की सुनना आप दूसरे की बात सुनिये भी तो कि वो क्या कह रहा है और फिर उसका जवाब दीजिये ऐसी अगर सब लोग इस तरह करने लगे तो शायद एक पाकिजा कर जाएं क्योंकि दुनिया में यहां पर हम आप से अपनी ताकत की बिना पर और अपने जोर बयान की वज़ा से जीत भी जाएं मगर हमारे जीत जाने से सच्चाई जूट नहीं बन जाएगी और जूट सच्चाई नहीं बन जाएगा वो तो वही रहेगा जो है तो या आइडिलोजी की बात दूसरों के लिए कर रहेगे वही फ़ला वो असलन और जिनके लिए लड़ना हो सकता है वो आपस में बिलकुल नॉर्मल हो उनको पता भी ना हो यह यह आपने अच्छा इशारा किया हम यह आपको बताएं लखनौ में एक जमाने में आप लखनौ मिर्जाद ने मिर्जा दबीर के तालगात बहुत अच्छे थे बेपना अच्छे थे इस तरह अच्छे थे के मिर्जा दबीर ने मिर्जाद के मरने के बाद सिर्फ उनके चालीसमें में एक गता उनके लिए पढ़ा था उनके ताजियती मजलस में उनके शायद में पढ़ी ती उसके बाद वो मिम्बर पर बैठे ही नहीं उसके तारीख मीर अनीस की निकाली थी कि तूरे सैना बे कलीम लाह मिम्बर बे अनीस यह तारीख थी जो पोजिशन तूरे सैना की है कि जनाब मुसा के बगएर जो हैसियत उसकी है वैसे ही मिम्बर बगएर अनीस के वैसे ही है यही तारीख थी जो मिर्दा दबीर ने मीरणीस के मरने पर निकाली और साल ड़्ट साल शायद उसके बाद जिन्दा रहे वगर कोई मजलिस कहीं नहीं पड़ी इहतरा में मीरणीस में उनकी महबत में नहीं पड़ी और उनके शागिर्द लड़ने वही आज भी है वही हाल आज भी है और बज़ा ही है कि वो बिर्दा दबीर से पोच के तो लड़ने जाते नहीं थे मीरणीस से पूछते थे कि मैं जाकर उस्साद कहया हूं कुछ आपस में ही हो रही है तो ये बात समझनी चाहिए कि ये नहीं कि जो हम सबचते हैं यही सही है हो सकता है हम गलत हो हर वक्त अपने को एक्जमिन करते रहे सब लोग मेरे नाज़ावान खास तोड़ से कि हो सकता है हम फाल्ट पर हो दूसरा सही हो और अगर दूसरे के हमारे पास कि आइडियोलोजी को यहां पर थोड़ा सा डिफाइंड के है आपने बहुत अच्छे च्छे सुटिबल एक्जामपल भी दिये है आई होप आज की जनरेशन के हिसाब से लोग इसको जरूर समझेंगे बहुत बहुत शुक्री आपका मैं भी आप सबका शुकर गजार हूँ और बात उसना हम यह वैसे बहुत वास टापिक है इस पर अभी बहुत बात हो सकती है लेकि इन्शालला फिर कभी लेकिन आप अज़रात जो हैं वो एक तवज़ रखिये बेवज़ा लड़िये नहीं जो बात आपकी अच्छी है दूसरों तक पहुचा दीजे बाकि आपकी जिम्मेदारी नहीं है आपकी जिम्मेदारी खत्म जाती है जग्रा करने की जिम्मेदारी नहीं नहीं नभीयों के ओपर ये जिम्मेदारी नहीं डाली गई उनका काम अल्लह के रसूल का ये बयान किया वहाँ करान ने कि तुमारा काम पैगाम को पहुचा देना भाक्तम होगी बाक्ता का की माने ना माने तुम्हें जिम्मेधारी नहीं. बहुत बहुत अच्छे एक और आपके दर्मियान दिया है यहाँ पर बहुत बहुत शुक्रिया जिया नाजीन आज हमने आइडियोलोजी के उपर बात की है और यकिनन अगर आप समाज और सोसाइटी में देखेंगे तो दो दोस दो भाई और बलकि दो खांदान आपस में ल कि आपकी सोच और आपके फॉलवर आप तक ही महदूद रहेंगे लेकिन समाज में आप यूल्टी के साथ रहेंगे और इस पर भी अमल करेंगे जो प्रफेसर कमाली दिन अगर सामने बताया है कि मीच्वेल अंडेस्टेंडिन के साथ अपनी जिन्दगी हम गुजारेंगे देखते हैं चैनल में शुक्रिया खुदाफिस